Hello student, welcome once again. कैसे हैं बच्चों आप सभी? आशा करता हूँ सब बच्चे फिट और फाइन होंगे। पहले बच्चों, आज की इस वाले वीडियो में ना हम लोग exercise 6.2 का जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसे सॉल्व करना सीखेंगे। इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने आपको 6.2 का एक छोटा सा इंट्रो करा दिया है ताकि आपको पैरेलल लाइन के बारे में समझ में आ जाए। वैसे तो आपने क्लास सेवन में इसके बारे में पढ़ी रखा है, फिर भी एक छोटा सा हमने रिवीजन वाला इंट्रो कर दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जरूर देख लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे वीडियोज़ के लिंक मिल जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में हम लोग ये जो पहला क्वेश्चन है ना इसको सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पर ए बी और सी डी दो पैरेलल लाइन है, हमको क्या करना है, एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो मैंने आपको पहले भी बताया है कई बार कि जब कभी भी एंगल वाला क्वेश्चन आए ना तो उसको आप कई तरीके से फाइंड कर सकते हो। जरूरी नहीं कि जो मैं बताऊं या जो आपके टीचर बताएं केवल वही दो तरीका हो, हो सकता है कि वहाँ पर कोई थर्ड मेथड भी अप्लाई हो रहा हो। जैसे मान लो मुझे यहाँ पर एक्स और वाई फाइंड करना है ना, तो मुझे सबसे ईजी तरीका क्या लग रहा है कि यहाँ पर देखो 130 ये है, तो जाहिर सी बात है वर्टिकली अपोजिट जो एंगल्स होते हैं वो भी वन मतलब सेम होते हैं। तो अगर ये 130 है तो वाई भी 130 होगा, इसका मतलब वाई का वैल्यू निकल गया 130। और अगर वाई 130 है तो एक्स भी 130 होगा, क्योंकि हम लोग ने क्या पढ़ा था पिछले वाले इंट्रो वाले वीडियो में कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल जो होते हैं, यानी अंदर में बने हुए अल्टरनेट साइड में, अगर ये लेफ्ट में बना है तो ये राइट में बना है, तो ये होते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। और इनका खासियत क्या होता है, इनका रिलेशन क्या होता है आपस में, कि दोनों आपस में इक्वल होते हैं। तो अगर ये मेरा 130 निकल गया तो ये भी मेरा 130 निकल गया, देखा आपका आंसर आ गया तुरंत। और दूसरा तरीका क्या है कि यहाँ से आप ये देखो 50 और जो एक्स है इसको मिला करके आप निकाल सकते हो ये एक्स की वैल्यू, क्योंकि हम जानते हैं कि सीधी लाइन पे बनने वाले दो एंगल को लीनियर पेयर कहा जाता है। तो अगर ये 50 है तो जाहिर सी बात है ये 130 ही होगा, तभी ना 130 और 50 मिला करके हमारा 180 आएगा। समझ में आ रहा है मेरी बात ना। और लीनियर पेयर क्या होता है, उसका मतलब ये होता है कि जो एंगल दिए हुए हैं सीधी लाइन पे उनका सम 180 ही आना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं आता है लीनियर पेयर में, ठीक है। तो ये 50 है तो ये 130 ही होगा, तो इधर से ये 130 निकल गया, तो ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, तो अगर ये 130 है तो ये भी 130 होगा। तो आपको बताया ना मैंने कि बहुत सारे मेथड होते हैं, फिलहाल तो इस क्वेश्चन में केवल दो ही मेथड है, हो सकता है कुछ तीसरा आपको दिख रहा हो तो आप लगा सकते हो, बाकी मुझे तो दो ही दिख रहे हैं, ठीक है। तो मैं जो पहला आपको मेथड बताया ना जो बहुत सिंपल लगा था, उससे मैं आपको बताइए बता देता हूँ मतलब कॉपी में इसको लिखना कैसे है, ठीक है। तो कभी भी इस टाइप से जब क्वेश्चन आए तो पहले अपने माइंड में एक बार जरूर सॉल्व कर लेना, उसके बाद कॉपी में जाना। डायरेक्ट कॉपी में जाकर के सॉल्व करोगे ना तो कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए पहले देख करके ही आंसर निकालो अपने माइंड पे, उसके बाद कॉपी में तो लिखना बहुत आसान है। आइए मैं आपको समझा देता हूँ कैसे लिखते हैं। तो देखो ये हमारा फर्स्ट वीडियो है, इसलिए मैं थोड़ा सा एक स्टेटमेंट आपको बता दे रहा हूँ कि जब भी इस टाइप से क्वेश्चन आए ना तो पहले ये आप जरूर लिख लिया करो कि जो हमारा ए बी और सी डी है वो क्या है आपस में पैरेलल है, तो पैरेलल की ये साइन होती है, तो A B C D are parallel. Then हमारे पास ये और ये क्या है आपस में वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो यहाँ पर आप डायरेक्ट लिखोगे कि 130 जो है हमारा वो इक्वल है वाई के, या फिर वाई इक्वल टू 130 जो लिखना चाहो वैसे लिख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर दोनों आप वर्टिकली अपोजिट हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, इस तरीके से। ये जरूर लिखा करो कि आपने इक्वल तो बता दिया लेकिन कौन से रूल से बताया है, तो ये वाला हमारा रूल है। एंगल्स को शॉर्ट में ऐसे लिख दिया करो। तो ये हमारा 130 निकल गया। अब आप लिखो कि एंगल एक्स जो है वो इक्वल है एंगल वाई के, और दोनों इक्वल हो जाएंगे 130 के, क्योंकि वाई का हमने वैल्यू अभी निकाल दिया 130। अब भैया एंगल एक्स और वाई कैसे हो गए इक्वल, तो कि ये दोनों आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। तो बस ये हो गया हमारा अल्टरनेट इंटीरियर इंटीरियर एंगल्स, खेल खत्म। बस इतनी तो लाना था आपको। एक्स का वैल्यू भी 130 आ गया और वाई का भी वैल्यू 130 आ गया, बस इतना ही आपको करना था। देखा एकदम दो लाइन का आंसर रहता है, बस आपको क्या करना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। बाकी आप इधर से भी अगर बनाना चाहो तो जैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया, इन दोनों का सम आप लिखना 180 है ना, 50 plus x equal to 180, और इधर ब्रैकेट में लिख देना कि ये दोनों हमारे 180 इसलिए हो रहा है क्योंकि लीनियर पेयर है, तो वहाँ से एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। और फिर लास्ट में आपको ये लाइन लिखना ही पड़ेगा कि एक्स और वाई आपस में इक्वल है क्योंकि दोनों अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है। तो चलो ये वाले वीडियो में इतना ही, अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, जहाँ पर अगला जो क्वेश्चन है ना उसे भी मैं आपको इसी तरीके से एकदम सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you for watching.